Hello friends, welcome back to my channel. तो मैं हूं प्रीति गुप्ता और मेरे चैनल Priti creation में आज आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम हमारी गर्दन पर जमा कालापन कैसे दूर करें। आ, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाले सारे वीडियो आप तक पहुँच पाएंगे और आप मेरे वीडियो का लाभ उठा पाएंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो के बारे में हम बात करते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि हमारा चेहरा तो काफ़ी सुंदर दिखता है, गोरा दिखता है, हाथ भी हम हम अपने चेहरे, हाथ, पैर सारी चीज़ों की केयर कर पाते हैं। पर कभी देखा है आपने कि जो अपनी गर्दन होती है, गर्दन पे काफ़ी कालापन जमा जमा दिखाई देता है। तो आज का जो नुस्खा है उसके लिए हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है। आप इसको एक ही बार में इसका फ़ायदा हंड्रेड परसेंट देखेंगे। आप मेरे पास देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर संतरे के छिलके का पाउडर ले रही हूँ दोस्तों। हाँ दोस्तों, एक चम्मच आपको यहाँ पर संतरे के छिलके का पाउडर लेना है। अगर संतरे का सीज़न हो, आपके आपको संतरों का जूस अवेलेबल हो जाता हो तो आप यहाँ पर संतरे का जूस भी उसके समय ले सकते हैं। और जब संतरे के सीज़न हो तो आप अगर इस रेमेडी का हमेशा उपयोग करना चाहें तो संतरे के छिलके का छिलके को सुखाकर उसका पाउडर बना के रख लेना चाहिए। जब संतरे का सीज़न ना हो तब ये उसका पाउडर बहुत ही ज़्यादा काम आता है। आपको बता दूं दोस्तों, संतरे में भी सिट्रिक एसिड होता है, ये भी बिल्कुल नींबू की तरह वर्क करता है। स्किन से कालेपन को पूरी तरह से दूर करता है, गर्दन से कालेपन को पूरी तरह से दूर करता है। उसी प्रकार सेकेंड इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर ले रहे हैं नींबू के पील का पाउडर। आपके पास भी नींबू अवेलेबल हो, नींबू का सीजन हो तो आप नींबू भी ले सकते हो। ये जो रेमेडी है आप दो तरह से बना सकते हो, एक तो पूरी तरह से सॉल्यूशन रूप में बन जाएगी और जब आप पाउडर फॉर्म लोगे तो पाउडर फॉर्म में भी हम इसमें पानी मिलाकर इस रेमेडी को रेडी कर लेंगे। तो नींबू में भी सिट्रिक एसिड होता है जो आपकी गर्दन के पोर्स के अंदर तक जाकर अंदर से जमे हुए कालेपन को पूरी तरह से निकाल देता है। जितना भी डर्ट, मेल, पॉल्यूशन, जितनी भी गंदगी आपके गर्दन के अंदर भरी हुई होती है वो पूरी तरह से निकालने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। थर्ड इंग्रेडिएंट यहाँ पर मैंने लिया है हाफ स्पून बेकिंग सोडा। तो अब दोस्तों आपको मैं बता दूं, बेकिंग सोडा यहाँ पर थोड़ी सी हम जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, जैसे बेकिंग बेकिंग सोडा हो गया तो ये केमिकल वाइज हो गया, तो आप ऐसे नुस्खों को कभी भी फेस पर उपयोग ना करें। हाँ, गर्दन ठीक है, कोहनियाँ ठीक है, पैरों को साफ़ करना ठीक है, यहाँ तक कि हम बेकिंग सोडे से ज्वेलरी भी साफ़ करते हैं, ठीक है, लेकिन फेस बहुत सेंसिटिव स्किन होती है और हमारे स्किन का पी एच लेवल अलग अलग होता है, तो फेस पर कभी रिस्क नहीं लेनी चाहिए। अभी यहाँ पर हम फोर्थ इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं कोलगेट। अभी मैंने आपको दो एग्जांपल बताए हैं, आपको यहाँ पर वाइट कोलगेट लेना है। मेरे पास ये जस्ट वाइट कोलगेट का मैंने पहले एग्जांपल दिया, वो फिनिश हो चुका था, तो मैं अभी सिर्फ आपको ओनली एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर रेड पेस्ट डाल के बताया। बिल्कुल इसी तरह से जैसे अभी मैं डाल रही हूँ वाइट कोलगेट आपको यहाँ पर यूज़ करना है, प्लेन कोलगेट। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, कोलगेट से ये बात सच है कि स्किन बहुत अच्छे से गोरी हो जाती, कालापन पूरी तरह से निकल जाता है। यहाँ तक कि हम अगर हमारी ज्वेलरियाँ साफ़ करें, कपड़ों पर अगर कोई दाग लग जाते हैं तो उसे भी कोलगेट से हम साफ़ कर लेते हैं। कोलगेट से दाग, गर्दन का कालापन पूरी तरह से निकल जाएगा। बस इस रेमेडी को आप अपने गर्दन पर यूज़ करिए, चाहे हाथों पर यूज़ करिए, कोहनियों पर यूज़ करिए, घुटनों पर यूज़ कीजिए, पैरों के पंजों पर यूज़ कीजिए, किसी ज्वेलरी को साफ़ करने पर यूज़ कीजिए, आपकी गर्दन में जमा हुआ कालापन पूरी तरह से निकल जाएगा। फेस पर कभी भी केमिकल वाइज चीज़ें नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि फेस की स्किन काफ़ी सेंसिटिव होती है और फेस ही हमारी पहचान होता है। तो इस तरीके से आपको लोशन बनाकर रेडी कर लेना है। आप उसमें पानी डाल लीजिए अगर आप पाउडर फॉर्म में ले रहे हो, और अगर ओरल फॉर्म में आप नींबू का रस, संतरे का रस, कोलगेट और बेकिंग सोडा लोगे तो आपको ऐसे भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इस तरीके से इसे बनाकर रेडी कर लीजिए। आप अपनी गर्दन पर इसे मसाज कर लीजिए बहुत अच्छे से, दस से पंद्रह मिनट तक इसे मसाज करते जाए, मसाज करते जाए। उसके बाद आप जो पंद्रह मिनट बाद रिमूव कीजिए। आप ऐसा वीक में दो बार कीजिए अगर आपकी गर्दन काफ़ी काली है तो। अगर बहुत ज़्यादा काली नहीं है तो आप वीक में एक बार भी कर सकते हैं। वीक में एक बार ज़रूर कीजिए, जिससे आपकी स्किन टोन से आपकी गर्दन का कलर मैच हो जाएगा दोस्तों। और ये वीडियो हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है। आप चाहे तो सिर्फ और सिर्फ कोलगेट लगाकर अपनी गर्दन पर उसे बहुत अच्छे से ब्रश कर दे या किसी भी किसी के भी सहायता से रगड़ कर उसे साफ़ कर ले। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends.